Hello viewers, ANANA CREATIONS में आपका स्वागत है। आज हम बनाना सीखेंगे हैंड सैनिटाइज़र। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे बनाने के लिए इन तीन चीज़ों की आवश्यकता होती है। पहला इथेनॉल, दूसरा एलोवेरा जेल, तीसरा पानी। बस। चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। ये सबसे पहले हम इसमें इथेनॉल लेंगे। ये इथेनॉल है, मैंने इसे अमेज़ोन से भी लाया है। ये 120 एम एल का है और 145 रुपीज़ में मिल जाता है। ये एलोवेरा जेल है, मैंने पतंजलि का यूज़ किया है। आप जिस जो कंपनी का चाहे वो कंपनी का यूज़ कर सकते हैं। ये पानी है, ये सादा पानी है जिसे हम पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये मेरा मेजरिंग ग्लास है, ये मैंने मेजरमेंट के लिए लिया है। ये मेरा 5 एम एल का टीस्पून है। सबसे पहले हम इथेनॉल लेंगे। हमें ये 70 एम एल इथेनॉल यूज़ करना है। ये हमने 70, अब हम इसमें 20 एम एल यानी 4 टीस्पून हम एलोवेरा जेल डालेंगे, है ना। ये देखिए, इस तरह से हम इसे 4 बार यूज़ कर लेंगे, दो दो करके डबल बार। इसे डालकर थोड़ा सा हम हिला लेंगे। अब हम इसमें 40 एम एल पानी मिलाएंगे। ये देखिए, 40 एम एल इसमें हमने पानी मिलाया। इसे अच्छी तरह से हिलाना है। ये देखिए, ये इस तरह से बन गए। अब हम इसे किसी कंटेनर में ट्रांसफ़र कर देंगे। ये हमारा एलोवेरा तैयार है, बहुत ही अच्छा बना है।
सैनिटाइज़र बनकर तैयार।
अब हम इसे यूज़ करके देखते हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। हम इसे हाथों पर रब करेंगे और ये देखिए इस तरह से रब करना है। और कुछ ही देर बाद हम देखेंगे कि ये थोड़ा वोलेटाइल हो जाएगा, मतलब ये सूख जाएगा। ये देखिए इस तरह से ये गायब हो जाएगा क्योंकि ये वोलेटाइल है। इसमें इथेनॉल जो है वो वोलेटाइल होता है जो थोड़ी देर बाद उड़ जाता है, लेकिन यही सही सैनिटाइज़र की पहचान है।
तो हमारा हैंड सैनिटाइज़र बनकर तैयार है। आप भी बनाइए और अपने अनुभव ANANA CREATIONS के साथ शेयर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू।